अगर वह सॉलीड है तो रोटर के लाएगा और उसके अंदर वाइंडिंग कर दी तो उसका नाम बदल के आर्मेचर कहेंगे ठीके तार में रोटर में थोड़ा सा एक बेसिकली जो अंतर क्या है जो फोलीड है मत्रोस है और घुमता है रोटर एक नाम दे दिया जो अपने अस इसी मोटर वो आईगी उसको नाम रोटर रही रोटेट करने वाला गुमने वाला भाग और उसके अंदर मालो वाइंडिंग कर करके रखी है वाइंडिंग में मोटर अपने दो प्रकर की होती है तो डीसी मोटर का जो आर्मेचर है वह अपन देखते हैं उसका थोड़ा सा टेकनिक अलग है जो एसी मोटर का जो आर्मेचर होता है जिसे आपका अल्टरनेटर है या स्लिपरिंग मोटर है उसमें जिसे आप स्टेटर में वैंडिंग करता है वैसी की वैसी वैंडिंग इसमें होती है और जो अंतर क्या है डीसी का जो आर्मेचर होता है उसमें थोड़ा सा अंतर है लेप वैंडिंग वैंडिंग इसी सबसे तो अपने देखते हैं कि डीसी का जो आर्मेचर है डीसी का आर्मेचर एक त commutator segment जहां कोई लोग की connection होते हैं उसे अपन कहते हैं segment ठीक है यह segment है मैंगे 12 segment बना दिये ठीक है यह segment अलग अलग हैं बीच में माई का भरी विए सब और इसका shaft के उपर इसको fit कर दिया है winding कहीं से भी आप start कर सकते हो ठीक है शुरुबात अपने माना कि इस segment से start की हमने एक coil हमने बना दी यहां से एक lead sorting कर दिया एक coil हमने बना दी इसका दूसरा जो सीरा आया वो दूसरे segment पे sorting हो जाएगा यहां से यहीं से निकलेगा अगली coil ऐसे अगली coil का सीरा वो यहां पर sorting हो जाएगा फिर यहां से निकलेगा अगली कोईल का सिरा यहां सोल्डिंग हो जाएगा कनेक्शन हो जाएंगे अब यहां पर यह कोईल यहां खतम हो जाता है सिरा लेकिन इसके बाद वाला सिरा है लास्ट वाला यह तो लास्ट हो गया शुरूबात कहां से करी थी फर्स्ट यहां से और us और ऐसे कोईल को वाइंडिंग करते है वो लास्ट शीरा बचा है वो फास्ट वाले से स्लोडिंग कर देना है ऐसे पूरा close हो गया लास्ट वाला जो सीरा है वो first वाले से short हो गया मतलब यह पूरा रिंग बन गया एक तरह से गौल तो इसको open कहते हैं कि रिंग connection से ठीक है close connection यह close यहां से कर दिया मतला से स्टार्ट करते हैं ऐसा फस्ट इन के अफ्टिव कर्के और एक segment के उपर देते हैं तो यह winding के लगती है close winding यह केवल आर्मेचर में ही होती है ठीक है और वो भी DC के आर्मेचर में ही होती है ऐसी वाले में open winding होती है open winding कैसे होती है माना कि एक कोईल के connection यह हो गए दूसरी कोईल में यहां 4 कोईल या बना ज़ता हूँ यह ठीक है माना कि यह 4 पोल है चार पोल के connection यह starting यह ending जैसे आपन कोईल के उपर जैसे चलते है तो starting आ गया इसमें ending और ending ऐसे जोड़ते है इस start को अगले पोल के start से जोड़ दिया इसका ending बचा वो ending जोड़ दिया और य ये सिरा स्टार्ट सिरा आपका बाहर निकल गया लीड वायर के लिए ये लीड वायर के लिए बाहर निकल गया ऐसे अगर लीड वायर बाहर निकलते हैं इसको अपन इस वैंडिंग को कहेंगे ओपन वैंडिंग ठीक है ये ओपन वैंडिंग और क्लोस वैंडिंग का मालूम बढ़ गया क्लोज वैंडिंग आर्मेचर के अंदर जो फर्स्ट सिरा है वो लास्ट से जूड़ जाता है और दोनों खुले रहते हैं और बाहर सप्लाई के लिए निकलते हैं या बाहर लोड लगा यह जो भी तो वह आपके कि ओपन वायन इंडिंग हो गई ओपन वैंडिंग और ग्लोज वैंडिंग अब एक चीज़ यह हो गई अब przed सिका जो आर्मेचर होगा वह ऐसे ओपन होगा उसमें स्लीप रिंग होती हैं और वह लीड है बाहर निकाल के अपन आउउटपूट लेते हैं तो एक सिक आर्मेच के जह है तो इसका नाम रोटर कर दिया गुमने वाला भाग है उसमें वाइंडिंग ही नहीं है तो आपको आर्मेचर कहलाएगा तो यह प्लोज और यह ओपन ठीक है अब इनमें कैसे करते हैं वाइंडिंग अब एक थोड़ा सा अपन बनाते हैं इसका विस्तरत चित्र डेव जाएगी यह उसका पिच कहलाता है तो यह सारे कुछ बेसिक ल podéis आना कि यह हमारा एक एक दो तीन चार पांच स्ब्साट आख औज घ्यारा बारा सेग्मेंट वाला हमारा एक आर्मेचर है डिसी का उसकी ढेंग किस प्रकार से बनेगे और वाइंडिंग किस प्रकार से करें और माक्सिमुम जो आपके तर्न में बनाया है इसे बहुत सारे आगे स्टिंगे तर्टिंग कोईल की य साइड कहलती है जिसमें मैगतिल्ट बनता है और इसे से ऑफ़ोड मिलता है अगर जरेटर है तो इससे ऑफ़ोड मिलता है magnetic field बनता है और इसे से output भी मिलता है अगर जनेटर है तो इससे output मिलता है और अगर motor है तो magnetic field बनने काम करता है वो active side हो गई है न तो इसको अपने एक conductor बोलेंगे चालक active मदलब क्रिया शील हो गई जहां से magnetic field कटता है generator के अंदर तो voltage पैदा होते हैं वो इस चालकों में पैदा होंगे दोनों चालकों में ये main चालक कहला है और ये end turn हो गया ये दोनों चालकों को मिलाने वाला और ये lead wire हो गये इसके तो ऐसे एक turn का जो भाग है ये active side अब left winding है तो ये lead पास पास में होगी wave winding है तो ये lead इस प्रकार से होगी जैसे ये wave winding और ये आपकी ऐसे अगर पास पास में है तो left और wave दोनों में ये अंतर मालूम पड़िया अब यहां से जो अगली coil start होगी तो first सिरा जैसे ये बहार निकल गया ठीक है और उसका जो last सिरा जो बचा है यहां से फिर अगली coil start होगी यहां से ऐसे अगले slot में जाएगी अब ये देखना है कि इन दोनों के जो दो चालकों के जो बीच की जो दुरी है उसको open कहते हैं pitch ठीक है तो इसमें ये चीज आगी कि अपने को pitch सबसे पहला काम अपने को coil डालनी है तो डालनी कैसे रही तो सबसब पहला काम आपको pitch निकालना पड़ेगा pitch निकालना है तो इसका एक सुत्र है slot बटा pole ये stator हो चाहे rotor और armature हो दोनों के लिए common है slots बटा pole ये formula सब के लिए common है चाहे आप stator की winding करो चाहे आप armature की winding करो slot बटा pole अब माना की एक 12 slot माना की एक 12 slot है एक अपन ये winding करने जा रहे हैं जिसमें 12 slot है ठीक है और दो pole की जो winding करनी है दो pole के लिए तो इसका pitch कितना हो जाएगा 6 1 से 6 इसका pitch के लाएगा ये आपका हो गया pitch ठीक है जितने slot है उसके आधार पर ये pitch निकलेगा क्लियर हो गई बात कोई दिक्कत नहीं अपन ये अगर 16 है तो 8 हो जाएंगे अपने पास में एक armature जो पड़ा हुआ है अपन ये practical करेंगे तो उसमें अपने पास में जो armature है इसके अपन slot अगरा गिन लेते हैं तो उसमें जो slot है ड्राइंग बनाएं तो इसी की ड्राइंग बनाएं जो अपने पास में है अपने बनाएं और उसके अपन वाइंडिंग करने जा रहे हैं तो अपने इसी का development diagram बनाते हैं नमबर एक दूसरा एक चीज़ अपने armature में ध्यान में रखना है lex अगर simplex है तो जितने slot है slotों के संख्या बराबर segment के संख्या commutator के segment उतने ही हो तो वो simplex हो गया अगर मालो 12 slot है और 12 ही segment है तो simplex हो गया अगर यहाँ पर 12 slot है और 24 segment है तो duplex हो गया मतलब दूगूने हो गया अगर 12 slot है और 36 segment है तो triplex हो गया यह मालूम पढ़ जाएगा segment देखकर किना idea लगा लेना अपने पास में जो armature है उसको देखना है वो कौन सा lex है simplex, duplex, triplex कौन सा है यह देखना है तो जितने slot हैं और segment है उसी गनित करके फिर आगे अपने को काम करना है ठीक है अब अपन चलते हैं अपने पास में जो physically जो armature है उसको देखे अब अपने पास में यह एक DC का armature है ठीक है इसका armature है तो इसमें slot की किन्ती करना है एक जगह जैसे यह निशान लगा दो ठीक है यहां से गिनना शुरू कर दो यह एक हो गया इसको एक गिना है अपनोंने यह commutator segment है यह segment कितने है यह गिन लो मैं slot तो यह बना देता हूँ मैं कितने 16 slot होगे तो 16 और दो पोल के winding करना है अपने को ठीक है यह segment किन लो कितने है segment 88 होगे तो अपन और पोल इसके दो पोल है तो pitch किता रहेगा अब वापस अपने इस पर आ जाना है अब यह वाला जो armature अपना है यह armature कौन सा हो गया triplex ठीक है यह अपना armature हो गया आपका triplex अब यहाँ triplex left winding है तो इसमें तीन तार एक साथ चलाने पड़ेंगे एक coil के अंदर तीन coilे शामिल है एक slot में और पीच अपना निकाला हो पीच निकालो कितना हो जाएगा 16 है 16 तो 16 बटे 2 करेंगे तो कितना हो जाएगा 8 हो गया तो 1 से 8 यह numbering डाल तो 1 2 तो 1 से 8 इसका पीच रहेगा तो ऐसे एक पहली coil पहली coil का सीरा अपना यह बाहर निकल दिया कौन सा start वाला ये ये तो 12 है ऐसे ऐसे इसमें 16 slot होंगे और इसमें coilों की संख्या जाएगी क्योंकि ये triplex है तो इसका अगर ये ring diagram भी अगर बना ना हो तो आप बना देना तो इसमें फिर ये total आपकी coil की संख्या जाएगी तो पहले coil 1 से 8 में एक से 8 में यहाँ पर ये एक से 8 और चूंकि ये triplex है इसलिए इस coil का जो ending सिरा निकलेगा वो ये अगले segment पर जाएगा यहाँ पर जो segment बना दे अपन तो ये अगर segment है अपने को यासे 48 segment होंगे कैं ये segment हो गए ये community के segment है ये segment हो गए अब आपको पहले कोईल का start सिरा ये first segment पर हो गया है उसके बाद उसके पास वाले segment में वहीं से डूसरी कोईल start करनी है तार्न गीन लेना है इसमाँ 10 तार्न होते है पहले गीना है अपनाँ 10 तार्न gauge और turn जो है वो उसके horse power पर depend करते हैं इसलिए gauge और turn जो है वो बोटे की डिजाइन पर depend करते हैं बाकी method जो है पढ़ना आपको ये method है विधी क्या रहेगे तो अब दूसरी कोईल जो start होगी यहां से दूसरी कोईल start हो जाएगी वो भी इसी slot में जाएगी triplex से इसलिए अगर duplex उताद दो कोईले जाती ये triplex से इसलिए ये दूसरी कोईल भी उसी slot में जा रही है और ये इसका जो lead वायरा है वो अगले segment पर चला गया ठीक है यहीं से फिर तीसरी coil start हो जाएगी ऐसे वो भी इसी में जाएगी ये triplex है इसलिए ऐसा हो रहा है simplex होता तो एक slot में एक ही coil होती triplex है तो तीन coil है ऐसे ये तीसरी coil जो है वो आपकी और अगले segment पर ये ठीक है तो ये एक दोन तीन हो गई है अब इसका जो ending आया वो अगले slot में जाएगा slot change slot आपको change करना है slot change हो जाएगा फिर यहीं से वापस शुरू होगा क्योंकि तार इसमें अलग नहीं हुआ है तार को तोड़ा नहीं गया है continuous चल रहा है वायर अपना ऐसे ऐसे winding continuous चल रही है अब यहीं से फिर अब यहां तीन हो गए तो फिर अगला slot ले रो अगला slot ले लिया यहां से यह winding स्टार्ट हुई अपनी इस प्रकार से और यह भी गया आपके अगले next segment पर ठीक है फिर next coil आई आपके अरे यह red color आना चीए था ने चलो मैं color इसलिए change कराऊं थोड़ा missing हो गया तो चलेगा मतलब coil अलग-अलग होती जाएगी तीन coil अलग-अलग यह इस प्रकार से एक slot के अंदर तीन coil है ठीक है ऐसे ही आप तीन अलग-अलग color का ले लेना है और ऐसे ही एक slot में तीन-तीन coil लें ऐसे डालके यहाँ पर अंतर क्या आ रहा है यह segment पर ठीक है यह segment पर अलग-अलग होता जाएगा ऐसे ऐसे segment total जो है आप segment करोगे तो यह complete आपकी drying बन जाएगी ठीक है ठीक है अगला slot लेना और इसमें ऐसे यह यह अगले segment पर यहाँ से दूसरा शुरू हो जाएगा तीन-तीन coil आपको बनानी है ऐसे ही बन जाएगी अभी अपन यह triplex कर रहे हैं इसलिए थोड़ा सा आपको यह तीन-तीन तार आ रहा है simplex होता तो यह एक ही तार में काम हो जाता है अगर simplex होता तो अब पहले एक बार हितना typical बना लो तो आसानी से दूसरे तो जो नॉर्मल हो जाएगे यह तीन हो गए फिर अगला slot लेते हैं जैसे तीन हो जाते हैं अगला slot लेंगे आपन ऐसे slot change कर देना तीन तीन कोईले जो हैं ऐसे हर slot में आपको डालनी है और segment change होते रहना है segment change करते रहो ऐसे ही ठीक है ऐसे ही segment change होते रहेंगे और आपके यह winding में आगे आपको बढ़ते रहना है ठीक है आगे बढ़ते रहना next और ले लो फिर ऐसे ही करते करते आप अभी continuous चलते जाओ ऐसे ही यहाँ पर एक अगले segment में चला जाएगा अगले segment से दूसरी coil हर एक में तीन-तीन कोईले हर एक में ऐसे तीन-तीन कोईले डालते जाना है थोड़ा मैं यह speed बढ़ा रहा हूँ देख लेना आप आराम से बनाना एक बार बनाओगे तो थोड़ी mistake भी होगी दो-दो-तीन-तीन बार आप ड्राइंग बनाओगे यहाँ पर यह segment जो है वो अगले next segment पर ऐसे चलते जाना है ठीक है तीन हो गए अगला slot आजाएगा यह अगले slot में आपको जाना है ऐसे ही अगले slot में ऐसे करते हुए आप continuous सभी slot में भरते जाएगे अब यहाँ पर एक बार यह भरने के बाद फिर दूसरी side आजाएगी इसकी अगले इसकी side आजाएगी तो अगले side में भी यह सब में double layer होगी double layer मतलब अभी तो इसमें केवल यह तीन होगे next slot अगले slot में कोईले यहाँ segment पर change करते रहना है सेग्मेंट पर change करते रहना है आपको अगले यह next segment पर अभी segment भी पूरे बन जाएंगे आपके इसमें ऐसे करते हुए अपने जो ड्रेंग है वो पूरी हो जाएगी यह हर slot में यह अब यहाँ पर जो है क्योंकि यह पहले से भरा हुआ है यह यह तीन जो कोईले है वो नीचे की तरफ में इसी के उपर इसी slot में आठवे नंबर slot में यहां से अगली कोईल आएगी वो यहां पर और आजेगी डबल आजेगी एक slot के अंदर एक दो तीन तो यह और तीन दूसरे छे आएंगे छे चालक एक slot में जाएंगे ऐसा करेंगे तब जाकर किन भरेंगा यह पूरा और फिर ऐसे करते करते लास्ट में जैसे यह आगे अब यह डबल होना शुरू हो गया ठीक है स्लोट चेंज कर दो और यहां segment यह segment आगे बढ़ते जाएंगे ऐसे ही आगे और segment बढ़ा लो आपके 18 segment पूरे करने न तो 18 segment तभी पूरे होंगे यह जब अभी कोईला आधी winding हुई है अभी winding पूरी हुई नहीं है अभी winding पूरी नहीं हुई है जैसे यह एक कोईल आई यहीं से दूसरा लीड वैर शुरू हो जाएगा और तीन-तीन एक स्लोट में तीन-तीन जो हैं वो डाल नहीं है ऐसे ठीक है तीन-तीन तार की जो winding करते जाओ यह तीन हो गए पूरे अब यह स्लोट पूरा भर गया तो यह complete हो गया यह वाला स्लोट आपका पूरा हो गया segment change होते जाएंगे यह स्लोट अभी पूरा भरा है यह भी आधे खाली है इन सब में ऐसे करते करते पूरे भरेंगे समझाया है बस यह इस प्रेकार से करते जाना है अब यह यहां यह खतम हो गया अगली कोई जैसे शुरूग हो गई अब यह next स्लोट में जाएगी है अब हर बार में स्लोट का जो पीछे एक बार start कर दिया तो पीछ सब में common हो चलेगा एक से 8 जो चल रहा है वैसे ही चलता फोईलें डालनी है यह ऐसा चित्र यह पूरा करना है आपको आशी यह ड्रहं को बनानी है यह आपका सहीफरी तीन ती मर नहीं सिंपलेग्स होता तो एक ही तार हाथा इसमें जितने स्लोटर सीम्स सेगमेंंट बराबर होते तो एक ही तार आता है ऐसा करके ने अभी एक चित्रा अधूरा है उसको आपको पूरा करना है कर लोगे यह आइडिया बता दिया इस हिसाब से आप पूरे करते रहे ना माना कि हमने यहां से लपेटना शुरू कर दिया कहां से इधर से है ना यहां से लपेटना शुरू किया है हमने ऐसे ऐ यह फर्स्ट लीड जो बाहर निकाल दिया अपने यह वाला तार ठीक है यहां आपने शोल्डरिंग कर दी ऐसे तो तीन तार एक साथ ले लिए एक फर्स्ट जो कर दिया इसमें और इसमें 11 टर्न लगाने थे ऐसे अपने टर्न लगा दिये ठीक है तो इसकी जो कंटिनुटी आ रही होगी वो यह सेकेंड वाला लीड यह यहां से जो एंडिंग वाला इसमें अपने स्लीव डाल दिये यह सेकेंड वाला जो लीड इसका एंडिंग है फर्स्ट कोईल का जो स्टार्ट हो गया यह सबसे लास्ट में पूरी वैंडिंग खतम होने के बाद फिर इससे दूसरी कोईल इसी के उपर शुरू कर दी ऐसे इसके उपर 11 टन और लगा दिया उसी कोईल के अंदर फिर इसका लीड वैर निकला वो अगले लीड वैर से जोड दिया ठीक है फिर 11 टन लगा दिया ऐसे करके ने एक दो और तीन ये अपना एक स्लोट की वैंडिंग पूरी हो जाए अब ये बचा है वो अगले स्लोट में जाएगा अब ल की वाला इस स्लोट में इसे करेंशन ओकर है ऐसे कर्ना है ये बनाना है ठीक है कि निकाल दिया जब तक यह पूरे स्लाट भरेंगे नहीं तब तक यह last आयेगा नहीं तो फर्स्ट और लास्ट जो लास्ट सीरा निकलेगा वह इससे जूड़ जाएगा तो हर segment पर दो-दो-तार होते हैं यह चीज़ देखोगा हर segment पर दो-दो-तार है यहां हर segment पर double है एक तरह से यूँ समझ लग यह tapping है इसका एक नाम दे दो tapping एक turn लगा दिये tapping निकाले फिर 11 turn लगा दिये tapping निकाले ऐसे कर लो जो जैसे समझ में आवे वैसे आपको करना है एक तरह से यह turn आपने लगा दिया फिर इसका लूप निकला फिर यह हर segment पर loop बनते हुए आएंगे हर segment पर दो-दो-तार आएंगे इसमें यह होती है आर मेंजर की winding इस परकार से आपको आर मेंजर के winding करनी है DC के लिए एसी का तो अपन और alternator का होगा तो बता देंगे आपको के DC के winding कैसे करते हैं ठीक है तो यह आपको drying आपको बनानी है इंजिरी ड्रेंग में बनानी है प्रेक्टिकल में बनानी है ठीरी में बनानी है तीन जगर बनानी है द्रेंग है देख लो अपी आप तो एक बार में तो यह रफ होगा कागज बिगडेंगे तो प्रेक्टिस आप करो दो तिन बार आट दस बार प्रेक्टिस करोगे तब जागर किने थोड़ा सा फिगर समझ में आ जाएगा इस प्रकार से करना है पिर अगला एक और पूरा लेंगे इसको अभी यह डागराम अधूर है उसको पूरा करना है यह स्लोट अभी पूरा भरा है ठीक है यह स्लोट भर दिया मैंने यह नववा नमर का स्लोट भढ़ दिया अभी खाली है तो दसवा ग्यारवा बारवा तेरवा चवदवा पंदरवा सोलवा स्लोट खाली है तो आप ऐसे ही इसको लगातर कंटिनिस करते जाएंगे ति पूरा बढ़ जाएगा और लास्ट में जो बचेगा वो इसकी जो दूसरी साइड आएगी वो यहां आजएगी ति पूरा बढ़ जाएंगे यहां तर ठीक है इसको एक बार करना है